आगे में दिया हुआ है political एनवायरनमेंट। तो political एनवायरनमेंट तो मैंने आपको पहले बिल्कुल स्टार्टिंग में ही जब बिजनेस एनवायरनमेंट समझाया तभी मैंने political एनवायरनमेंट के बारे में जो डिटेल्स थी वो आपको दे दी थी। बट स्टिल political एनवायरनमेंट क्या होता है, उस कंट्री की गवर्नमेंट का क्या आइडियोलॉजी है, क्या सोच समझ, क्या उनका पॉइंट ऑफ व्यू है टुवर्ड्स बिजनेस, उस कंट्री की जो गवर्नमेंट है वो बिजनेस को कैसे देखती है, क्या समझती है, कैसे ग्रो करना देना चाहती है, ये बहुत जरूरी है। अगर मैं बात करूं मोदी जी के पीरियड से पहले की, तो उसके उनके पीरियड से पहले का जो इंडिया का एरा था दैट वाज एक्सट्रीमली स्लो, बहुत स्लो एरा था। मोदी जी के आने के बाद, जियो के आने के बाद आप देख समझ सकते हो कि 2016 के बाद का India till if I talk about 2024, ठीक है, Indian economy is vibrant economy, मतलब इतने सिग्निफिकेंट चेंजेस इन कुछ आठ सालों में देखे गए हैं जो शायद इंडिया में पिछले बीस मतलब दो दो डेकेड से भी नहीं देखे गए थे, राइट। क्योंकि ये जो गवर्नमेंट है ये बिजनेस को हर लेवल पे प्रमोट करना चाह ही रही है। अब देखो यहाँ पे मैं अभी बिल्कुल भी इस तरह के डिस्कशन में इन्वॉल्व नहीं होना चाहता कि अंबानी को प्रमोट किया जा रहा है, अडानी को प्रमोट किया जा रहा है। और स्टूडेंट अगर मैं आपसे कहता हूं, क्योंकि आप मेरे स्टूडेंट हो, मैं आपसे कहता हूं अगर अंबानी अडानी को प्रमोट कर भी दिया गया तो तुम्हें क्या नुकसान है, तुम्हें तो इंटरनेट सस्ता मिल ही गया ना। आप अपने आप को देखो कि आपको क्या फायदा हुआ और क्या नुकसान। आपको फायदा हुआ जब आपके लोकल लेवल पे इतने बड़े बड़े बिजनेस टाइकून्स प्रमोट होंगे तो it will generate more and more employment to the country. और ये कहना कि अंबानी को प्रमोट कर दिया, अडानी को प्रमोट कर दिया, आपको और मुझे प्रमोट करने के लिए हमारे में उतनी कैपेबिलिटी भी तो हो। आप समझ रहे हो ना। आप सोच के देखो कि जब आप अपना एक हजार रुपए का प्रोडक्ट लेते हो तो आप छत्तीस जगह पर जाकर के, इतने सारे शॉप्स पे जाकर के, मिंत्रा पे, आजियो पे, पता नहीं कितने ब्रांड, कितना कपड़ा, कितना क्वालिटी चेक करते हो, अच्छे से अच्छा ब्रांड बैठा हुआ है, लेकिन आप कहते हो कि मुझे तो समझ नहीं आ रहा। क्यों? तो हजार रुपए खर्च करने से पहले आप ये सोच रहे हो, तो जब गवर्नमेंट इतने बड़े प्रोजेक्ट्स देने वाली है तो आपको और मुझे क्यों कंसिडर करेगी when we don't have any background in that area. ऐसे थोड़ी ना कि तुम कॉमन मैन को उठा के सब दे सकते हो, तो, तो आप रियून कर दोगे, यू विल रियून। तो आप अगर किसी ऐसे को दे रहे हो जो केपेबल है, जो समझदार है, जो उसको संभाल भी रहा है, तो there is no harm to it. और कंट्री फ्लरिश ही हुई है, ऐसा नहीं है कि कंट्री उनके हाथों में जाने की वजह से नीचे आ गई है। और दुनिया के हर बड़े देश के अंदर, हाँ, मैं ये नहीं कहता कि हमारी कंट्री बिजनेस के लिए सबसे अच्छी कंट्री है, नहीं, हमारा टैक्सेशन स्ट्रक्चर जो है वो one of the poorest taxation structure है, जो कहीं ना कहीं बिजनेस को लॉन्ग टर्म में किल करेगा करेगा। एंड दैट इज वाई Millionaires every year are leaving India. तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि हमारी गवर्नमेंट बहुत अच्छी है बिजनेस के टुवर्ड्स, बट हाँ काफी मामलों में ये प्रीवियस गवर्नमेंट से अच्छी है, जिसकी वजह से इंडिया के अंदर इतने बिजनेस प्रमोट हो पाए हैं। तो political एनवायरनमेंट का आपके बिजनेस के ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, आपका बिजनेस उसी केस में जो है ग्रो कर पाता है, राइट। तो पढ़ते हैं क्या है इसके बारे में, लाइक political एनवायरनमेंट क्या है, समझा मैंने दिया, रीड कर लेते हैं। Political environment focuses on the role played by the government, their ideologies and philosophies as well as the stability of the government. तो जैसा कि हमने बात किया था कि political एनवायरनमेंट का मतलब क्या है कि मतलब गवर्नमेंट क्या रोल प्ले करेगी बिजनेस आइडियाज को और बिजनेस को प्रमोट करने के, राइट। उनकी क्या आइडियोलॉजीज है, उनकी क्या फिलोसफीज है। मतलब देखो ऐसा होता है ना कि कई बार गवर्नमेंट जो होती हैं वो फेवर में होती है कि फॉरेन से ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टर्स हमारे देश में आके इन्वेस्ट करें, राइट। कई बार गवर्नमेंट जो थोड़ा प्रोटेक्टिव नेचर की हो जाती है तो वो सोचती हैं कि फॉरेन से अगर इन्वेस्टर्स इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे इज सपोज, तो उस केस में क्या होगा कि इंडियन इन्वेस्टर्स जो है उनकी मार्केट लूज हो जाएगी। तो उनकी आइडियोलॉजीज क्या है, राइट। तो आगे the political environment is dynamic, okay, it creates uncertainties of business specially for foreign companies. Foreign companies must do their homework about the political conditions of foreign countries to identify risks and decide on strategies on how to mitigate or reduce them. तो क्योंकि उनके अलग-अलग आइडियाज हैं, हर देश की गवर्नमेंट डिफरेंट होगी, इसीलिए बोला गया है कि जो political एनवायरनमेंट है वो डायनामिक है, बार-बार चेंज होगा। तो ये आपके बिजनेस के लिए अनसर्टेनिटीज लेके आएगा, क्योंकि जो एक कंट्री में शायद आप अपना बिजनेस अच्छे से कर पा रहे हैं क्योंकि वहां की गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज हैं that is like those policies are in much to your favour, तो आप अच्छा कर पा रहे हैं, लेकिन हो सकता है चांसेस आर देयर कि जब आप कोई और कंट्री में जाए तो वहां पे ना हो, तो इससे अनसर्टेनिटीज है। तो अगर कोई भी इंटरनेशनल बिजनेस करना चाहता है तो दूसरा बिजनेस जंप करने के लिए it has to make sure कि किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना आए, वो पहले से सारी स्टडी कर ले, राइट। अब देखो आगे मैं political सिस्टम के टाइप्स दे रखे हैं, तो दो सिस्टम हमें दिए गए, डेमोक्रेटिक एंड एब्सोल्यूटिज्म, ठीक है। So now what are the difference between democratic, तो देखो एंड एब्सोल्यूटिज्म। तो एक बात बताओ, डेमोक्रेटिक आप ऑलरेडी जानते हो, मैक्सिमम स्टूडेंट सारे के सारे जो वीडियोस देख रहे हैं वो इंडिया से, तो डेमोक्रेसी आप जानते हैं। डेमोक्रेसी समथिंग जहां पे आप एक ऐसा लीडरशिप स्टाइल फॉलो करते हैं जिसमें इलेक्ट किया जाता है एक पर्सन को जो कंट्री के लिए प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट के रोल पे जो कंट्रीज के लिए ड्यूटीज हैं उनको परफॉर्म करेगा, बट या करेंगी। बट यहाँ पे मेन चीज ये है कि वो जो इलेक्टेड पोजीशन है वो ऐसे नहीं कि राजा का बेटा राजा बनेगा, ऐसा नहीं होता। ये बिल्कुल जो इंडिपेंडेंट जो इलेक्शन है वो कंडक्ट किए जाएंगे। जो भी पर्सन केपेबल है, जिसके पास भी ज्यादा वोट्स आएंगे तो उसको ही इलेक्ट किया जाएगा। तो मतलब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जहां पे भी होती है वो पार्टिसिपेटिव इन नेचर होगी, मतलब ज्यादा से ज्यादा जो आ, मतलब लोग हैं वो इलेक्शंस में पार्टिसिपेट करेंगे, सबको इक्वल वोटिंग राइट्स होंगे, इस तरीके से ही पर्सन चुना जाएगा। लेकिन जो दूसरा आइडियोलॉजी जो सिस्टम हम पढ़ रहे हैं एब्सोल्यूटिज्म, जैसे कि हमने इकोनॉमिक सिस्टम पढ़े ना, कैपिटलिज्म, सोशलिज्म और मिक्स, वैसे ही हमारे पास ये भी है कि डेमोक्रेटिक एंड एब्सोल्यूटिज्म। तो एब्सोल्यूटिज्म का मतलब क्या हुआ, एक ऐसा स्टाइल जहां पे मोनार्की होती है, ठीक है, um, जहां पे हमारे पास क्या होगी, जहां पे हमारे पास होती है students monarchy. Now what do we mean by monarchy system? Students monarchy system का मतलब होता है एक ऐसा सिस्टम जहां पे एक रूलर होता है और ये रूलर जो होता है ना, ये कोई इलेक्शन के थ्रू चूज नहीं किया जाता। ये रूलर इस वजह से चूज किया जा रहा है कि ये किसी पर्टिकुलर, ठीक है, रॉयल फैमिली का जो एक पार्ट है, बहुत इन्फ्लुएंशियल किसी फैमिली का एक पर्सन है और वो मतलब एक तरीके से खानदानी वो फैमिलीज जो है उन्हीं के लोग रूल करते जा रहे हैं। तो उसी बेसिस पे, जैसे कि अगर आप मिडल ईस्ट की कंट्रीज की बात करें, अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं लाइक आपसे यूएई की, जो हमारे सेवन एमिराट्स है, जैसे कि शारजा, अबू धाबी, दुबई और भी चार एमिराट्स है, सात एमिराट्स को मिला करके पूरा यूएई बनता है। तो अगर मैं आपसे उसकी बात करूं तो वहां पे गवर्नमेंट जो है वो गवर्नमेंट नहीं है, वो रूलर है, राइट। जो रूलर है, जो किंग है, वो पूरा का पूरा जो सिस्टम है वो चलाते हैं, देख रेख उनकी नजर में ही होता है, सब कुछ वही है। अब ऐसा नहीं कि कोई एक्सटर्नल पर्सन जाएगा और वहां पे एज अ किंग बनने के लिए इलेक्शन लड़ सकता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो उनकी फैमिलीज में ही उनके सक्सीडर्स होंगे, उन्हीं सक्सीडर्स को वो जो थ्रोन है, आप कह सकते हो राजगद्दी जो है, वो लगातार पास कर दी जाएगी, राइट। तो ये आपको देखना पड़ेगा क्योंकि जब डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होगी तो आपको खुद समझ में आ रहा है कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर ज्यादा चांसेस हैं कि कोई भी एक्सटर्नल पर्सन आकर के बिजनेस को कर सकता है और इसमें पूरे पूरे चांसेस है दैट आपका बिजनेस जो है वो अच्छा ग्रो करेगा। क्योंकि जब कोई पर्सन डेमोक्रेसी में है तो डेमोक्रेसी में स्टूडेंट्स होता क्या है that everybody gets equal chance of being selection. तो अगर तुम बिजनेस करने जा रहे हो तो इतने सारे लोगों में से किसी ना किसी से ओपिनियन आपका मैच करेगा ही करेगा, राइट। तो इसलिए बिजनेस के चांसेस बढ़ जाते हैं, कस्टमर्स के पास चॉइस ज्यादा होती है क्योंकि सब कुछ मार्केट में होता है। लेकिन जब मोनार्की सिस्टम जो है, एब्सोल्यूटिज्म जो सिस्टम है वो होता है, यहाँ पे दिक्कत, क्योंकि यहाँ पे अब जैसे मेरे को थोड़ा सा पता है, जैसे शारजा नाम की जो जगह है शारजाह नाम की जो जगह है यूएई के सात पार्ट है, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि सात एमिराट्स हैं, तो उन सात में से एक एमिराट है शारजाह। अब शारजाह में अगर आपको बिजनेस करना है, अगर आप एक एमिराती नहीं है, अब एमिराती कौन होते हैं स्टूडेंट्स? वो लोग जो यूएई में ही पैदा हुए हैं लेकिन किसी एमिराती के घर, आप इंडियन हो, आप वहां चले जाओगे, आपको सिटीजनशिप कभी भी नहीं मिलेगी। यूएई जो एमिराती पासपोर्ट है वो किसी को देता ही नहीं है। जब तक आप किसी एमिराती के घर पे जन्म नहीं लेते तब तक वो पासपोर्ट नहीं मिलेगा, चाहे आप अपनी जिंदगी के 35-40 साल भी वहां पे बिता दे, वो पासपोर्ट आपको नहीं मिलेगा। तो अब अगर शारजा में कोई बिजनेस करना है, जैसे सपोज आप बिजनेस करना चाह रहे हो, आप शारजा चले गए, अब बिजनेस करना है, तो वो बिजनेस करने की कंडीशन स्टूडेंट्स क्या रखी गई है शारजा के जो रूलर्स है उन्होंने, कि वो बिजनेस आप करोगे लेकिन इस बिजनेस के अंदर इन्वेस्टमेंट का एक पोर्शन किसी एमिराती का होना चाहिए। बिना किसी एमिराती के इन्वेस्टमेंट के आप बिजनेस नहीं कर सकते हो, ये उनका मैंडेटरी है। और साथ ही साथ में शारजा के अंदर आप कोई प्रॉपर्टी नहीं ले सकते, आपके पास पैसा भी है, सब कुछ है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको रेंट पे ही रहना पड़ेगा। एमिरातीज जो हैं उनके अपने घर हैं, उनकी अपनी प्रॉपर्टीज है, आपको उन्हीं से रेंट पे लेके रहना पड़ेगा। तो आप समझ रहे हो कि कैसे आपके कंट्री के अंदर जो एब्सोल्यूटिज्म है वो एक चैलेंज लेके आ सकता है। तो मतलब अगर मैं शारजा बिजनेस करने के लिए जाऊं या आप अगर शारजा बिजनेस करने के लिए जाएं, तो ये दो चीजें हमें दिमाग में रखनी है कि वहां पे क्योंकि मोनार्की सिस्टम है तो आप कभी भी रेंटल बिजनेस को ओन्ड बिजनेस में कन्वर्ट नहीं कर सकते, रेंट आपको हमेशा देना ही देना पड़ेगा, ठीक है। और साथ ही साथ में जो भी बिजनेस है, जो भी आइडिया है, कुछ भी आपके पास पैसा है भी तो भी you need to you know like have a partnership with some local Emirati person जो आपको फंडिंग वगैरह भी करेगा। तो एक बेसिक लेवल पे जो इन्वेस्टमेंट है वो बहुत कम होती है, बहुत कम, लेकिन आपको करना पड़ेगा, मैंडेटरी है, आप नहीं ओन कर सकते, right. So this is the thing, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया। अब हमारे पास political रिस्क क्या क्या हो सकते हैं। जैसे अभी आपको पता होगा कि ये देखो इसमें ऐसी कोई बात नहीं जो आपको ना पता हो, मुझे नहीं लगता कि नहीं पता होगा। 2022 में आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि क्या शुरू हुआ था, यूक्रेन रशिया वॉर शुरू हुई थी 2022 के अंदर, राइट स्टूडेंट्स। अब जब ये 2022 में यूक्रेन रशिया वॉर शुरू हुई स्टूडेंट, तो इस टाइम पे हुआ क्या? इस टाइम पे हुआ ये कि रशिया को बहुत ज्यादा लेवल पे जो वेस्टर्न कंट्रीज है, चाहे उसकी नेबरिंग यूरोपियन कंट्रीज है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ही क्यों ना हो गया, उन्होंने बहुत ज्यादा एक्यूज किया कि इन सब में गलती जो है किसके, वो रशिया की है।
और इंटरनेशनल जितने भी प्रॉपर्टीज रशियंस ओन करते थे, रशियन गवर्नमेंट के थे, उनके ऊपर बहुत से सैंक्शन लगा दिए गए, प्रॉपर्टीज को सीज कर दिया गया। That is political. इसी को political रिस्क कहा जाता है कि जब मैं इंटरनेशनल लेवल पे कोई बिजनेस कर रहा हूं, उस बिजनेस में कोई भी if and but होता है तो it is likely to be possible students कि वो बिजनेस को किसी एक्सटेंट पे जो गवर्नमेंट है किसी भी वजह से उसके प्रॉपर्टी के अंदर, उसके अंदर कुछ भी कोई भी कॉन्सेप्ट करके वो बिजनेस हथिया सकती है, तो वो political रिस्क क्रिएट हो सकते हैं। जैसे कि लिखा हुआ है, These uncertainties in the political environment give rise to various types of risks for a foreign company. At the micro level, these include terrorist attacks, civil wars, corrupt governments or campaigns by local people against the usage of foreign products. For example, in India, recently campaign has been undertaken against buying Chinese goods. आप समझ सकते हैं, आप इसको रिलेट कर सकते हो कि कोविड नाइनटीन के टाइम पे 2022, 2020 के अंदर, राइट, बहुत ज्यादा चाइनीज प्रोडक्ट के ऊपर बॉयकॉट की बातें चली थी कि भाई बॉयकॉट करो, बॉयकॉट करो, चाइनीज प्रोडक्ट नहीं होने चाहिए। तो इस तरह की चीजें हो सकती हैं, राइट। आगे तो buying Chinese goods at the same, uh, at the at the time of festivals due to the strained situation between the two countries at the border. The macro risk includes, अब मैक्रो रिस्क क्या हो गया, कॉन्फिस्केशन, राइट। कॉन्फिस्केशन का मतलब है जब्त कर लेना। In this, the host country takes over the ownership and control of the private company's local assets without compensating the private company. मतलब कुछ भी हुआ, कुछ भी political पार्टी चेंज हुई, उन्होंने पूरा का पूरा एसेट्स टेक ओवर कर लिए, अब आपको कोई जवाब भी नहीं देंगे। Nationalization, it is just like confiscation, but it is done at the industrial level. The government owned company will run the whole industry. In 2009, the president of Venezuela announced the nationalization of the banking industry. इसका मतलब क्या है कि नेशनलाइजेशन जो होता है स्टूडेंट, वो होता है कि ऑलरेडी कोई कंपनी चल रही है, प्राइवेट कंपनी है, गवर्नमेंट डिक्लेयर कर देगी नेशनलाइजेशन, तो वो प्राइवेट कंपनी को गवर्नमेंट के अंदर ले लेगी, तो ये भी एक रिस्क हो सकता है, ठीक है। आगे दिया हुआ है क्या चीज, expropriation, right? The host country takes over the ownership and control of the private company's local assets by paying them a compensation, ठीक है। तो ये वो सुना आपने अप्रोप्रिएशन, तो ये वही है एक्सप्रोप्रिएशन मींस हमने टेक ओवर तो किया लेकिन कुछ पार्ट में आपको तो थोड़ा बहुत जो बनता होगा उसके बेसिस पे आपको क्या दे देंगे, कॉम्पनसेशन। आपने सुना होगा ना कई बार सरकार हाईवे वगैरह बनाती है या रोड पास कर रही होती है तो कोई नियर बाय कोई घर या कुछ भी पड़ जाए तो लोगों को कॉम्पनसेशन के मुआवजा के तौर पे दे दिया जाता है, तो that is called expropriation, right. फिर है remittance problem, the host country में restrict the amount of funds foreign company can remit to its home country. मतलब जैसे कि भाई तुम अगर अपने कंट्री में पैसा भेजना चाह रहे हो तो उसमें रिस्ट्रिक्शन रख सकती हैं। क्यों रिस्ट्रिक्शन लगाएंगे वो? क्योंकि वो नहीं चाहते कि अननेसेसरी फॉरेक्स के डिमांड बढ़े जो उनकी करेंसी को वीक करे। ये मैंने क्या बोला इसको समझो स्टूडेंट। देखो मान लो आप यूएसए में कोई बिजनेस कर रहे हैं और यहाँ पे इंडिया है, ठीक है। देखो आप क्योंकि इंटरनेशनल बिजनेस पढ़ रहे हो तो इस बात को अपने दिमाग में अच्छे से बैठा लो कि एक ग्लोबल करेंसी, ठीक है, अगर मैं बात करूं कि जो इंटरनेशनल लेवल पे एक्सेप्टेबल करेंसी है वो कौन सी है, वो यूएस डॉलर है, ठीक है। यूएस डॉलर को कंसिडर किया जाता है एक वो करेंसी जिसको ज्यादातर पेमेंट मेथड्स के लिए ग्लोबली यूज किया जाएगा। तो एक ग्लोबल करेंसी के तौर पे यूएस डॉलर यूज होता है। आप कोई भी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको अच्छे से पता होगा कि यूएस डॉलर जो है वो उसी में वो लोग पेमेंट मांगते हैं। अब समझो, किसी भी कंट्री का जो एक्सचेंज रेट डिसाइड होता है वो मैनेज्ड फ्लोटिंग सिस्टम के थ्रू डिसाइड होता है, जो हम आगे डेफिनेटली पढ़ेंगे। बट फिलहाल जो एक चीज आपको फोकस करनी है वो क्या करना है कि जो मेजर तरीका होता है किसी भी चीज के रेट का डिसाइड करने का students, this is demand and supply, ठीक है। डिमांड सप्लाई के बेसिस पे दुनिया में कोई भी चीज का रेट, किसी भी चीज का जो प्राइस है वो डिसाइड किया जाता है। तो अगर मैं इस एक्सेस पे क्वांटिटी लिखूं, ठीक है, और इस एक्सेस पे मैं लिख लूं रेट ऑफ एक्सचेंज कि कितने, मतलब कितने यूनिट ऑफ आईएनआर के बदले कितने डॉलर दिए जाएंगे, तो रेट ऑफ एक्सचेंज हम यहां लिख लेते हैं, ठीक है। अब ध्यान से समझना, मान लो ये ओपी रेट है जिस रेट पे इतनी जो क्वांटिटी है वो रुपी की एक्सचेंज की जाएगी, ठीक है। आप इसको ओपी को आईएनआर में समझ लो, ठीक है, और यहाँ पे क्या समझना है आपको कि कितनी डॉलर आपको मिल सकता है, कितना कम मिलेगा, कितना ज्यादा मिलेगा, ठीक है। अब एक बात समझो सुनो, ये आपका हो गया डिमांड कर्व डॉलर का, ठीक है, ये हो गया सप्लाई, ठीक है। अब अगर स्टूडेंट आपके ज्यादातर लोग बाहर जाकर के बिजनेस करना शुरू हो जाएं तो इससे होगा क्या, इंडिया को फॉरेन से बहुत पैसा आएगा, ठीक है, क्योंकि वो लोग अपने अपने रिलेटिव्स को, अपने पेरेंट्स को, अपने लोगों को भेजेंगे पैसा, तो इंडिया को रेमिटेंसेस के तौर पे बहुत पैसा आएगा, जिससे कि इंडिया की जो डॉलर की डिमांड अपने लेवल पे होगी वो कम हो जाएगी, क्योंकि इंडिया डॉलर की डिमांड कर नहीं रहा, उसको सप्लाई बहुत ज्यादा आ रही है, राइट। तो अगर मैं ये अज्यूम करके चलूं कि सप्लाई बहुत ज्यादा आ रही है, तो आप लोग इस बात को देख सकते हो कि अब क्वांटिटी बढ़ गई, लेकिन जो रेट ऑफ एक्सचेंज है वो क्या हो गया, कम हो गया, राइट। क्यों? क्योंकि अब सेम डॉलर के लिए आपको क्या करना पड़ रहा है, कम जो अमाउंट है वो देना पड़ रहा है, लेकिन इसका वाइस वर्सा हो सकता है। तो क्योंकि यूएस को इस बात का डर हो सकता है कि यार मेरी तो करेंसी की वैल्यू लगातार कम होती चली जाएगी, तो कई बारी कंट्रीज अपनी करेंसी की वैल्यू को प्रोटेक्ट करने की वजह से पेमेंट पे रिस्ट्रिक्शंस भी लगा देते हैं कि इन अ ईयर, ठीक है, कोई भी इंडिविजुअल पर्सन जो है, कोई इंडिविजुअल बिजनेस जो है वो रेमिटेंसेस के तौर पे और इस, इस इसके बिहाफ पे इतनी ही पेमेंट अपनी होम कंट्रीज में भेज सकता है, जिससे कि क्या रह सके, जिससे कि उन पे एक कंट्रोल बना रह सके, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यही वो पॉइंट था जो मैंने आपसे कहा था कि इसको समझ लेते हैं। चलो होपफुली ये पॉइंट भी स्टूडेंट्स आपको समझ में आ गया होगा।
ठीक है। अब बात करते हैं Legal एनवायरनमेंट। स्लेप्ट याद है, सोशल हमने डेमोग्राफिक और कल्चरल के तौर पे पढ़ लिया, राइट, ठीक है। टेक्नोलॉजिकल आगे हम पढ़ेंगे, इकोनॉमिक हम पढ़ ही चुके हैं, राइट, ठीक है। Political अभी अभी हमने खत्म किया। अब बात करते हैं Legal एनवायरनमेंट क्या है स्टूडेंट। देखो अब ना Legal एनवायरनमेंट को पहचानने का तरीका क्या है, देखो बहुत सिंपल है। Legal एनवायरनमेंट इस तरीके से पहचाना जा सकता है कि कौन सी चीज मैंडेटरी हो रही है, कौन सी चीज को प्रोहिबिट किया जा रहा है, किसी तरह की एक्ट की बात की जा रही है, ठीक है, किसी तरह के मतलब कोर्ट या उसके थ्रू कोई भी जो जुडिशरी लेवल पे है उनके गाइडलाइंस के थ्रू बात की जा रही है। तो कोई चीज मैंडेटरी हो रही है, कोई चीज प्रोहिबिट हो रही है, कोई एक्ट पास हो रहा है, किसी तरह की गाइडलाइन है, तो जब इस तरह की चीजें स्टूडेंट्स बात की जाएंगी तो ये होता है आपका Legal एनवायरनमेंट। क्योंकि देखो स्टूडेंट्स, ये लॉ ही है, लॉ के बस की ही बात होता है किसी भी चीज को क्या कर देना, किसी भी चीज को कंपलसरी कर देना। विदाउट लॉ आप कोई चीज कंपलसरी नहीं कर सकते। आप इस बात को होपफुली अच्छे से समझ पा रहे होगे। लॉ में ही इतनी पावर होती है कि वो किसी भी चीज को क्या कर सकता है, मैंडेटरी कर सकता है या किसी भी चीज को बैन कर सकता है। तो Legal एनवायरनमेंट, अब Legal एनवायरनमेंट बिजनेस को इंपैक्ट कैसे करेगा? जैसे कि मैं देखो एक चीज और, क्योंकि हमने सीधा एनवायरनमेंट पढ़े, क्योंकि आप अगर ट्वेल्थ में पढ़ चुके हो तो आपको ये बात अच्छे से पता होगी कि जितने भी बिजनेस एनवायरनमेंट है इनको हम बोलते हैं that they are inter related to each other. इनके बीच में एक फीचर होता है which is called inter relatedness. Now what is inter relatedness student, इसका क्या मतलब होता है, इसकी जरा बात कर लेते हैं। देखो स्टूडेंट बहुत सिंपल है, अगर political पार्टी मतलब अगर political एनवायरनमेंट में कोई चेंज आएगा, मान लेते हैं कि प्रेजेंटली इंडिया को रूल करने वाली जो पार्टी है वो बीजेपी है, बट अगर बीजेपी जो है वो रूलिंग पार्टी ना रह के मान लेते हैं फॉर द टाइम बीइंग कि जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, आईएनसी पार्टी है, वो आ जाए, ठीक है, तो ये political एनवायरनमेंट तो चेंज हुआ, लेकिन ये political एनवायरनमेंट जो है आपके Legal एनवायरनमेंट को पूरी तरीके से इंपैक्ट कर सकता है, क्योंकि कांग्रेस के आने के बाद बहुत सारे ऐसे बिल, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो पास करवाई जा सकती हैं, जो कांग्रेस की गवर्नमेंट चाहती है चेंजेस लाना। तो इसलिए लीगल, political, टेक्नोलॉजिकल जितने भी एनवायरनमेंट्स है वो inter related to each other होते हैं, राइट। तो जो भी पॉल्यूशन एमिट कर रहे हैं, जो भी यूनिट्स, हो सकता है सुप्रीम कोर्ट कल को गवर्नमेंट के कहने पे कि भाई बहुत दिक्कत है तो पास कर दे कि इससे ज्यादा पॉल्यूशन जो है हम एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे। अभी एक लिमिट है मान लेते हैं, उस लिमिट को और नीचे कर दिया जाए, उससे क्या हो सकता है बहुत से लोगों का जो बिजनेस है वो सफर कर जाएगा, क्योंकि वो पहले इतना कर रहे थे, अब उनको बोला है इतना करने को, तो कर पाए तो ठीक, नहीं तो फिर चार्जेस लग जाएंगे। तो लीगल एनवायरनमेंट बहुत सी अच्छा। उसके अलावा अगर आपको बिजनेस स्टार्ट करना है तो जैसे कि मैंने शारजा के अंदर बोला कि शारजा के अंदर तो भैया उन्होंने एक्ट पास कर दिया दिया है कि लीगली अगर आपको कोई भी बिजनेस करना है तो वहां का कोई एमिराती होना चाहिए, प्रॉपर्टी लीगली आप ले नहीं सकते। तो लीगल एनवायरनमेंट जो है वो भी इंपैक्ट करेगा आपके बिजनेस के डिसीजन को, राइट। चलो तो देखो इसमें क्या क्या लिखा है हमारे पास। So business is bound by the legal framework and has to follow these laws to sell penalties and close the business. Okay. For an international business, the company has to abide by the legal framework being implemented in the best country, which tends to be different from the home country. Every country has its judicial system, evolving laws and dispute settlement mechanisms, and how they are implemented varies from country to country, right? वो कह रहे हैं कि देखो जो लीगल सिस्टम है, हर कंट्री का जुडिशियल सिस्टम जो होता है वो एक अलग सिस्टम है, हर कंट्री ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन अलग बना रखा है। कुछ चीजें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में काफी सिस्टम से मिलती हैं क्योंकि उन्हीं से ली गई हैं, तो कुछ चीजें मिलेंगी, बहुत सी चीजें नहीं मिलेंगी, लेकिन सिस्टम तो हर किसी का अपना लीगल फ्रेमवर्क अलग है। तो अगर तुम्हें उस कंट्री में जा करके अपना बिजनेस करना है तो तुम्हें उनके लीगल फ्रेमवर्क को समझना पड़ेगा। It's not that कि तुम जाओगे और अपना बिजनेस शुरू कर लोगे, ऐसा नहीं होने वाला। उनका लीगल फ्रेमवर्क समझना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। Only then you can start your business, establish your business over to a particular region, right. अब वो कह रहे हैं कि कौन कौन से सिस्टम से, जरा ये देखते हैं। तो पहले civil law, it is based on Roman law and is based on courts. Courts refer to what legal behavior is expected and is not based on precedencies. It is followed by the many other countries including France, Germany, China, Taiwan and is based on. Civil law का मतलब क्या हुआ स्टूडेंट? सिविल लॉ का मतलब है बीइंग कि अगर तुम वहां पे कंपनी स्टार्ट कर रहे हो तो उस कंट्रीज के अंदर तुम्हें मतलब अ, तुम्हारे एक्शंस की वजह से जो सिविलियंस है उन पे क्या इंपैक्ट आ सकते हैं ये तुम्हें देखना ही पड़ेगा। बिना इसके देखे तुम अपने बिजनेस को स्टार्ट स्टैब्लिश नहीं कर सकते, तो ये देखना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारे पास सिसिडेंट्स। इसका मतलब क्या होता है? देखो सिसिडेंट्स में क्या है कि जो ब्रिटिशर्स है उन्होंने कुछ लॉज निकाले, तो उन लॉज के अकॉर्डिंग जो बिजनेस है, जिस क्योंकि देखो यहाँ पे लिखा भी है यूनाइटेड किंगडम एंड इंडिया, तो एज you can understand कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसका एक सिग्निफिकेंट पोर्शन किससे लिया गया है, इसका एक सिग्निफिकेंट पोर्शन जो है यूके के जो कॉन्स्टिट्यूशन उससे लिया गया है, राइट। नेक्स्ट है religious law. It is based on religious uh, teachings and beliefs which have been given a legal framework. The most widely used uh, one in the Islamic law, Sharia, which is based on the holy book of Quran. तो यही मैंने आपसे कहा कि अलग-अलग आपके पास क्या है स्टूडेंट्स, अलग-अलग आपके लॉ है, तो आपको ये समझना पड़ेगा कि हर एक लॉ जो है वो आपसे क्या कहना चाहता है, क्या चीजें हैं उसके अंदर है, क्या नहीं है, राइट। आगे नेक्स्ट देखो हमें क्या दे रखा है, इंटरनेशनल लॉ। चलो एक बार इसे रीड करो तो मैं पानी पी लेता हूँ। चलो इंटरनेशनल लॉ क्या होता है? As we are operating in a globalized world where there is economic integration along with companies expanding their business across borders, the presence of an international law system has become a necessity. International law refers to a set of rules that are accepted by the countries in their conduct with each other and the people. United Nations is powered to oversee international law through its, uh, charter, which is binding to all the members of the United Nations. It includes the International Court of Justice and various international courts and tribunals to resolve disputes among the states. It covers areas like world trade, human rights, environment protection, protection, communication, global waters and sustainable development to name a few. देखो स्टूडेंट्स, एक बात समझो, कहना यह है कि हर कंट्री के अपने लॉ है, लेकिन आज की डेट में यूएस का पर्सन जो है वो उठ करके यूरोप में जाकर के अपना बिजनेस कर सकता है बिना किसी चैलेंज के। यूरोप के जो लोग हैं या यूएस के ही लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं अफ्रीका में आकर के जो अपना बिजनेस है वो अगर कंडक्ट करना चाहें तो बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली आप मिडल ईस्ट के पोर्शन में भी कर सकते हैं, फिर आप एशियन रीजन में भी बिजनेस कर सकते हैं, राइट। तो आप ऑस्ट्रेलिया में जाके बिजनेस कर सकते हैं, तो आप कहीं भी, कोई भी कहीं भी जाकर के बिजनेस कर सकता है, प्रॉब्लम नहीं है। हमारे अपने जो डोमेस्टिक लॉज हैं वो तो रहेंगे ही रहेंगे। चैलेंज ये है कि जब मैं यहाँ पे गया, मैं as an Indian company Europe में जाके बिजनेस कर रहा हूँ, मेरे साथ कुछ भी अनफेयर हो रहा है तो मुझे कौन देगा। इन सब मैटर्स को सॉल्व करने के लिए बनाया गया है आपका यूनाइटेड नेशंस। और साथ ही साथ में आपको पता होगा वर्ल्ड वाइड लेवल पे ट्रेड को प्रमोट करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन है which is WTO, World Trade Organization, which was established in 1995। तो 1995 में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश किया गया था। इसका मोटिव क्या है समझना। अब एक बात बताओ, अब गुजराती है, गुजराती एक कम्युनिटी है, तो ज्यादातर जो गुजराती हैं वो एक तरह के कस्टम को।
एक तरह का जो पैटर्न है उसको फॉलो करेंगे, दैट इज ओके राइट, क्योंकि उनका एक ही पैटर्न है, वो एक ही पैटर्न को फॉलो करेंगे, ओके। इसके अलावा इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं बंगालीज हैं तो उनका भी जो ज्यादातर पैटर्न होगा उनमें सिमिलरिटीज होंगी। तो जब आप किसी इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन को बनाते हो और कंट्रीज उनके मेंबर बनते हैं तो उसके पीछे का मोटिव ये होता है कि अब तुम अपने इंडिपेंडेंट लॉज बनाने भूल जाओ। अब जो ये बड़ी वाली ऑर्गेनाइजेशन है, this organisation will frame the like criteria जिसमें आप मिल करके काम कर सके, जो पूरी तरीके से इस बात को बताने, जानने और समझने की कोशिश करेगा कि किस तरीके से आप इंटरनेशनल लेवल पे एक साथ मिलकर ग्रो कर सकते हैं। तो आप इंडिपेंडेंट अपनी पॉलिसीज ना बनाएं। अगर आप डब्ल्यूटीओ यूनाइटेड नेशंस के मेंबर हैं तो उस केस में, सॉरी फॉर द स्पेलिंग गलत लिख दी थी, ठीक है, अगर आप इसके मेंबर हैं तो इसके मेंबर होने का मतलब ये कि जो लॉज, जो पॉलिसीज ये बनाएगा आपको वो माननी पड़ती हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में बनाया बताया था कि जो इंडिया है उन्होंने अभी अभी साइन किया, ठीक है, यूरोप के चार कंट्रीज के साथ मिलकर के हंड्रेड बिलियन डॉलर को लेकर के जो साइन किया गया, इसमें सबसे बड़ी जो रोल प्ले किया वो डब्ल्यूटीओ ने किया, क्योंकि डब्ल्यूटीओ के मेंबर हम हैं, इस वजह से हमें वो अच्छा खासा जो आ, एक इन्वेस्टमेंट मिला। अब जो भी पॉलिसीज उसके अंदर आएंगी, आ, उसके अंदर ये भी बोला गया, उससे फायदा क्या है कि ग, जो गवर्नमेंट है उन्होंने बायलेटरल ट्रेड, जो एग्रीमेंट, ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है उसके अंदर टैरिफ्स हटा दिए। मतलब जब आप ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबर बनते हैं तो टैरिफ्स हो गए, कोटाज हो गए, इनको हटाया जाता है ताकि इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेड जो है वो प्रमोट हो सके, किसी भी तरह की जो बैरियर्स है उनको वाइप आउट किया जा सके, राइट। तो यही था। आगे तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, तो nowadays the legal framework of a country pertains to various areas such as vetting up of a company, और सेटिंग होगा, सॉरी ये वेटिंग लिख दिया, setting up of a company, consumer protection, competition, product specialization and quality, promotion, pricing, etc. For example, media advertising is not allowed in Libya, and in the case of India, advertisement of all apps not permitted and alcohol is only sold is government permit the um, थोड़ा आई थिंक कुछ मिस्टेक है, कहना वो ये चाहता है कि एडवर्टीजमेंट जो है आप ज्यादातर कर सकते हैं, लेकिन बहुत सी एडवर्टीजमेंट हैं जिनको गवर्नमेंट बैन कर दे, अल्कोहल का कोई भी एडवर्टीजमेंट जो है गवर्नमेंट नहीं कर सकती। हाँ, एक एक्सटेंट पे मतलब थोड़े बहुत जो रॉयल स्टैग वगैरह उनके एडवर्टीजमेंट आते थे, बट अब आपको पता है कि इस तरह के एडवर्टीजमेंट्स इंडिया के अंदर ज्यादा नहीं किए जाते, right. Also in the US medicine can be taken without checking the prescription in case one is found at default be is punishable, right. जैसे इंडिया में अगर आपको कोई मेजर मेडिसिन लेनी है तो उसके लिए आपको वो चाहिए, प्रिस्क्रिप्शन चाहिए, बट जैसा कि वो बता रहे हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर इनकी जरूरत नहीं है। तो ये सारी चीजें हैं जो स्टूडेंट्स क्या करती हैं, इंटरनेशनल लॉज के केस में काम करती हैं, तो जो हमें देखनी पड़ती है।